तो मुझे लगा कि आप तक ये रहस्य पहुँचना चाहिए कि साधना कहते किसको हैं। ऐसी कौन सी साधना है जिससे जिन जिन सिद्धियों की प्राप्ति हो सकती है वो हो जाए। सिर्फ जप करना तो साधना नहीं है, वो एक प्रकार की साधना है। तो सबसे मूल जो होता है सिद्धि का, वो होता है सत्यनिष्ठ होना। क्योंकि सत्यनिष्ठ होने के लिए आपको एक समता के भाव में आना पड़ता है। मनुष्य कब झूठ बोलता है? जब स्वयं को ऊँचा दिखाना हो, या जिससे मोह है उसको खुश करना हो, या जिससे मोह नहीं है उसको दुखी करना हो। और तो कोई कोई चीज छुपानी हो या कोई चीज नहीं है उसको बनाना हो, यही झूठ का मूल होता है ना। कैसा भोजन है? बहुत स्वाद है, हो सकता है झूठ हो। कैसा भोजन है? बहुत स्वाद हो, आप बोलो बिल्कुल बेकार है, क्योंकि आप दूसरे को आहत पहुंचाना चाहते हो। तो झूठ का मूल यही है, कुछ नहीं है जो हमें बनाकर दर्शाना है, झूठ हो गया। या कुछ है जो हमें छुपाना है, झूठ हो गया। परंतु यदि आप किसी चीज को सत्य मानते हुए उसको आगे बोलते हैं तो वो झूठ ना हुआ, चाहे आप अनजान थे सत्य से, अनभिज्ञ थे, क्योंकि आपने वही बात बोली जो आपको सत्य प्रतीत हुई। तो यथाभाव जिसको कहते हैं। और तीन प्रकार का झूठ होता है, मिथ्या भाव, मिथ्या आचरण, मिथ्या वचन। मिथ्या वचन तो सरल ही है, वो बात बोलना जो सत्य नहीं है, जो हम जानते हैं सत्य नहीं है। और उसमें के भी फिर कई जो हैं स्तर होते हैं। एक है कि सरासर झूठ बोलना, सफेद झूठ, ऐसा किया मैंने, ऐसा नहीं किया, जबकि किया हो, पूरा झूठ। एक है कि मैंने उसके बारे में सोचा पर थोड़ा सा किया, जो किया उसको कम करके बताना, वो दूसरे प्रकार का झूठ होता है। तीसरा है अतिशयोक्ति करना, बढ़ाकर बताना, एग्जैजरेट करके बताना। जितना किया उसका बहुत, बेटा कितनी देर पढ़े, पापा मैं सारी रात पढ़ता रहा, वो तीसरे प्रकार का झूठ होता है।
जो नहीं है वो बोलना, जो है उसको छुपा लेना, वो आता है उसको छुपा लेना बिना वचनों के मिथ्या भाव में, जैसा कि युधिष्ठिर का था, जिसने कहा अश्वत्थामा मारा गया। वो जानता है कि वो हाथी है, हाथी ही मारा गया था, पर वो इस बात से युधिष्ठिर जो है वो द्रोणाचार्य को, मैं सोच रहा शायद दुर्योधन को, द्रोणाचार्य को उन्होंने बताया। भाव ये था कि द्रोणाचार्य ये समझे कि उनका पुत्र मारा गया है जिसका नाम अश्वत्थामा था। वैसे तो हैरानी की बात है, हाथी के नाम पर अपने बेटे का नाम रख दिया, कितना ही खाता होगा ना बेचारा। हाथी से तो उम्र में छोटी है, हाथी के तो आयु बहुत लंबी होती है। खैर, वो रही उनकी और उनके बीच की बात। मिथ्या भाव हो गया। चुपके से बात में उन्होंने कह दिया अश्वत्थामा मारा गया, हाथी। पर द्रोणाचार्य ने उसको नहीं सुना। द्रोणाचार्य विषादग्रस्त हो गए। उसको कहते हैं मिथ्या भाव। तीसरा होता है मिथ्या आचरण, अर्थात जो हम नहीं हैं वैसी छवि बनाकर हम समाज को प्रस्तुत करें या दूसरे को दिखाएं। कोई व्यक्ति, मान लीजिए, मैंने आपको बताया था ना एक कहानी, वो बर्फ में बैठ के वो साधु जो है तस्वीर खिंचा रहे थे ऐसे, बड़ी सुंदर जटाएं, दाढ़ी, सब कुछ असली थी, वो ऐसे बैठ के वो फोटो खिंचा रहे हैं। और पास वाले ने बोला, महाराज जब ये फोटो खिंचाई ना, सीधा ये इतना तीव्रता से गुफा में भागे कि धुने के ना ऊपर ही बैठ गए थे, इतनी ठंड लग रही थी। चाय के अलावा कुछ और भी पिया इन्होंने फिर। वहां पे सब प्रबंध था हमारा। मैं वही बत-, बोल रहा हूं जो उन्होंने बताया हमको। तो समाज के लिए वो फोटो चली गई ऐसे मुस्कुराते हुए या एक, अ, उस लुक दे के अपनी दृष्टि के, देखो हर कोई कितने तेजस्वी साधु हैं, देखो बर्फ में बैठे हैं कपड़े भी ना डाले। यही होता है ना, हम जब छोटे थे, जब किसी ऐसे संत साधु की कोई छवि देख लेते थे, चित्र देख लेते थे, लगता था वाह कितने तेजस्वी संत हैं, क्योंकि हमारी तेजस्विता की परिभाषा ही अलग हो गई। आप देखिए, जो हमारे समाज में हम किसको ऊंचा मानते हैं, जो व्यक्ति वस्त्र धारण कर लेता है हम उसको नमन करना शुरू कर देते हैं।
आप शायद इस बात का विश्वास नहीं करेंगे, यदि मैं ये वस्त्र उतार कर, मान लीजिए आपके जैसे वस्त्र डालकर, जीन्स या सूट पैंट डालकर जो भी है, प्रवचन करूँगा, आपका वो भाव जागृत ही नहीं होगा। उस, जब हम वो वस्त्र देखते हैं, हम धर्म नहीं सोचते, हम ज्ञान सोच सकते हैं, विद्वान सोच सकते हैं। ऐसे भी हमारे गुरु हैं जो सब प्रकार के रंग बिरंगे कपड़े जो हैं डालते हैं, पर जब प्रवचन करना होता है तो एक विशेष प्रकार का वस्त्र डाल के करते हैं। तो ये हमारे जो धर्म की नींव को हिलाता है, क्योंकि ये मिथ्या, मुझे ऐसा लगता है, कहीं ना कहीं मिथ्या आचरण हो जाता है। अगर गुरु संत ओपनली कर रहा है फिर कोई समस्या नहीं। ऐसे भी बहुत से गुरु हैं, कुछ सुप्रसिद्ध हैं जो ओपनली कर रहे हैं, उनकी फोटो नॉर्मल कपड़े में भी है, वस्त्र में भी है, तो ठीक है, कोई आपत्ति नहीं, क्योंकि मिथ्या आचरण ना हुआ, मिथ्या भाव ना हुआ। शायद वो वस्त्र को अपनी यूनिफॉर्म मान के चलते हैं, वर्दी मान के चलते हैं। परंतु मिथ्या आचरण जो होता है, वस्त्र की बात छोड़िए, हमारे विश्व में अधिकांश जो लोग हैं वो मिथ्या आचरण में ही जीते हैं, और कहीं ना कहीं समाज को मिथ्या आचरण ही चाहिए। ये भी दुख की बात है। अगर आप दुखी हो, मान लीजिए कोई आपसे पूछे कैसे हो, और आप बोले बहुत दुखी हूं, क्या बताऊं, कल की सुनो, पर आगे से कोई आपके पास नहीं फटकेगा। वो ये सुनना चाहते हैं बहुत अच्छा हूं, सब ठीक है, ताकि वो अपने रास्ते जाएं, आप अपने रास्ते जाओ। ये कहने की बात होती है, आप कैसे हो, सब ठीक तो है, नहीं भी है तो आप क्या कर दोगे, ये तो है नहीं, ये रहा एटीएम कार्ड, ये रहा मेरा पिन, जाओ, खाली पड़ा है, जो मर्जी करते रहो। वो, <laughs> वो तो होने से रहा। तो मिथ्या आचरण है, हम सबको, मतलब कोई देखे, मान लीजिए किसी ने बहुत रंग बिरंगे कपड़े डाले हैं, आपको नहीं पसंद, वो व्यक्ति कैसा लग रहा हो, आप क्या बोलोगे? वाह, दिव्य लग रहा है एकदम, बहुत सुंदर लग रहे हो। क्योंकि समाज जो है झूठ ही कहीं ना कहीं पसंद है उसको, देखा जाए। मैंने आपको ये छोटा सा प्रसंग सुनाया था। उस राजा के दरबार में बूढ़ा हो रहा होता है, तो जो नाई होता है राजा का, वो कहता है कि महाराज अब थोड़ा वृद्ध हो रहे हैं आपके, देखिए दाढ़ी में सफेद बाल आ गए हैं, इनको निकाल दूं? राजा को गुस्सा आ जाता है, मुझे बूढ़ा बोल रहा है, इसको डाल दो कारावास में तीन महीने के लिए, बाद की बाद में सोचेंगे, और इसके कोड़े लगाए जाएं।
बूढ़े से बूढ़े व्यक्ति को आप बोलो भैया आप तो कम से कम पचास साल युवा लगते हो, चाहे उसका चेहरा ऐसे हो जैसे कपड़े को प्रेस नहीं किया धुले हुए, फिर भी उसको ये विश्वास होता है। चालीस साल के व्यक्ति को बोलो भैया आप तो बीस साल से एक दिन ऊपर नहीं लगते। अगला कहता हाँ, थोड़ा छाती वो चौड़ी करके चलना शुरू कर देता है। झूठ एक ऐसी चीज है, अपनी रुचि अनुसार किसी को प्रिय लगता है, किसी को नहीं लगता। पर झूठ में यदि आपकी स्तुति हो रही है तो सबको अच्छी लगती है। झूठ में किसी दूसरे की स्तुति हो रही है, अच्छी बात बोली जा रही है तो हर कोई खुश है। आप महाविद्वान हैं जी, आपसे बड़ा सेवक कोई नहीं महाराज। आ वो बस ऐसे ही नारद भगवान को वो खुश करते थे, नारद ऋषि को सब लोग, फिर उनसे अपना काम निकलवाते थे। तो राजा ने कहा इसको जेल में डाल दो, ये व्यक्ति मुझे बूढ़ा बता रहा है और ये ऐसी चीज है जो कोई भी होना नहीं चाहता। बूढ़ा जो बीस तीस का वो कहता है मुझे परवाह नहीं, जब साठ में पहुंचता है, पचास में पहुंचता है, या जब चालीस में भी बूढ़े होने के लक्षण दिखते हैं, फिर व्यक्ति को घबराहट होती है थोड़ी सी। खैर, राजा अपने सभा में जाता है, अपने मुख्यमंत्री को खड़ा करता है। बताओ, उसने कहा, सच सच बताना, क्या मैं बूढ़ा हो रहा हूं? क्या तुम मेरे सफेद बाल दिख रहे हैं? उसने कहा महाराज सफेद बाल तो काफी आ गए हैं, डालो इसको जेल में। राजा गुस्से में था उस दिन, नहीं मिले थे उसको सुबह आलू के पराठे। डा, डालो इसको जेल में, राजा ने कहा, और इसके कोड़े लगाओ। इसको ये नहीं पता जो इसका मालिक है उसको कैसे बात बतानी है। अब सारे थर थर कांपे के सुनना क्या चाहता है राजा। दूसरे मंत्री को खड़ा किया, बताओ क्या मैं बूढ़ा लगता हूं? मेरे सफेद बाल हैं? तो उसने कहा महाराज आपके और सफेद बाल, ये भला संभव भी है कहीं? अरे अमावस की रात्रि के भांति घने काले बाल आपकी दाढ़ी के जो हैं ऐसे दिख रहे हैं, पीछे अंधेरा हो रखा है। राजा ने कहा इसको छह महीने के लिए जेल में डालो, इसके छह सौ कोड़े लगाओ, ये सरासर झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है व्यक्ति, मुझे पता है मेरे सफेद बाल हैं, ये कह रहा है आपके काले घने बाल हैं, मैंने बोला था साफ साफ पहले सच बोलना। अब राजा और आग बबूला हो चुका है। मुल्ला नसरुद्दीन को खड़ा करता है, मुल्ला तुम धर्म के व्यक्ति हो, बताओ मेरी मेरी दाढ़ी में क्या तुम्हें कोई सफेद बाल दिख रहा है? उसने कहा जहां पर ना मुझे कलर ब्लाइंडनेस है, मुझे सफेद और काले में अंतर नहीं दिखता, तो मुझे सब एक से दिख रहे हैं, जैसे मैं आपको पहले देखता था वैसे ही आप मेरे लिए आज हैं। राजा माला उतार के मुल्ला को दे देता है।
तो कहीं ना कहीं समाज जो है वो चाहता है कि मिथ्या आचरण हो, मिथ्या भाव हो। अगर आप एक अच्छे संत तो हैं ना, आपके ऊपर इतना प्रेशर होता है मिथ्या भाव बना के रखने का, मिथ्या आचरण बना के रखने का। आप दंग रह जाएँगे इस बात को सुन के, क्योंकि समाज को उससे खुशी मिलती है। कोई मौनी बाबा बन के बैठ जाए या कोई अपने आप को बहुत विशेष बताता रहे, कोई दूसरे को नकारता रहे, उनको लगता है नहीं ये विशेष हैं, कोई सिद्धि लेकर बैठे हैं, कोई शक्ति लेकर बैठे हैं। उसने, गुरु ने कुछ नहीं, सिर्फ एक बहुत बड़ा व्यापार खड़ा कर रखा है और कुछ नहीं। परंतु कोई सच सुनने को तैयार नहीं होता, कोई सच मानने को तैयार नहीं होता। तो सिद्धि की जो सबसे पहली सीढ़ी होती है वो होता है सत्यनिष्ठ होना। सत्यनिष्ठ होने का अर्थ ये नहीं है कि आप ऐसे सत्य बोलो कि दूसरे को दुख हो। जहाँ पर चुप रह सकते हैं चुप रहना चाहिए, जहाँ पर मुस्कुरा के काम चल जाए वहाँ मुस्कुरा के काम खत्म कर देना चाहिए। जरूरी नहीं जो आपके मन में है, जो आपके जहन में है, उसको व्यक्त करना ही करना है, क्योंकि जो भी आपके मन में है वो मात्र आपका मत है, वो एक दृष्टिकोण मात्र है। दूसरे व्यक्ति का दूसरा कोई और दृष्टिकोण हो सकता है। और जब सिद्धि की प्राप्ति की ओर मनुष्य बढ़ता है, मिथ्या भाव, मिथ्या आचरण और मिथ्या वचन से सिद्धि की हानि बहुत तीव्रता से होती है। एक होता है ना, आप बाल्टी जो है पानी की भर रहे हो, सिद्धि जो है अर्जित हो रही है, परंतु बाल्टी में नीचे से सुराख हो गया। वो सुराख होने से आप ऊपर से भरते रहेंगे, नीचे से निकलता रहेगा। पर एक वो बाल्टी की कल्पना कीजिए, आप ऊपर से भर रहे हो, उसका नीचे से तला ही नहीं है। सत्य असत्य के पथ पर चलना कुछ कुछ वैसा ही है जहाँ सिद्धि की बात आती है। जब मनुष्य असत्य भाषी या उसका जो हमने भाव और आचरण के बारे में कहा वैसा हो जाता है, तो कितनी ही तप साधना इत्यादि करता रहे, वो तुरंत उसी क्षण जो है खत्म होती रहती है, खर्च होती रहती है। और सत्यनिष्ठ यदि होना है, वो व्यक्ति नहीं हो सकता जिसको बहुत बोलने की आवश्यकता होती है। इसलिए सर्वश्रेष्ठ रहता है कम बोला जाए। जितना कम आप बोलेंगे उतना अधिक आप सत्य के भाव में स्थित रह पाएँगे। जितना अधिक हम बोलेंगे उतना अधिक कहीं ना कहीं शब्दों को जोड़ना पड़ता है।
हर कोई एक दूसरे का चेहरा ही तो देख रहा होता है जब कुछ बोल रहा होता है कि इसको पसंद आ रहा है, आ रहा है तो इसी लाइन पर चलता हूँ, नहीं आ रहा थोड़ा चेंज करता हूँ। और जो उच्च कोटि की अवस्था में पहुँच चुके होते हैं, सत्य का एक दूसरा पहलू भी होता है, वो होता है सत्य सुनने का बल रख सकना। जो सत्य सुनते ही जो एकदम से विचलित हो जाए, चाहे वो धर्म को लेकर सत्य हो, कोई व्यक्ति को लेकर सत्य हो, वो भी सिद्धि से बहुत दूर बैठा है। उसकी भक्ति जो है इतनी कमजोर है अभी कि उसको अपने इष्ट पर, अपने भगवान पर, अपने धर्म पर विश्वास नहीं है अभी। अभी उसका विश्वास थोड़ा सा सत्य पता चला जो उसके प्रतिकूल हो, जो उसे अप्रिय हो, और वो हिल गया व्यक्ति। क्योंकि जो सत्यनिष्ठ होता है वो ना केवल कि सत्य बोल सकता है, वो सत्य सुन भी सकता है। उसको यदि आप बोलो कि तुम गलत हो, तो वो ऐसा नहीं आपका दुश्मन बन जाएगा। यही होता है समाज में, जो, जो आप सुनना चाहते हो, यदि सामने वाला वो बोल दे, आपको लगता है बहुत अच्छा व्यक्ति है, कितना बदल गया, कितना अच्छा हो गया है, कितनी बुद्धि आ गई है इसमें, ये मेरी विद्वता को देख पा रहा है। वही सामने वाला व्यक्ति बोले बेकार आदमी हो, किसी काम के नहीं हो, कितना बदल गया, कितना बेवकूफ हो गया है, ना जाने किसकी संगति में ये व्यक्ति पड़ गया है, हंस होता था कौवा बन गया। ऐसा ही होता है ना, जो हमें अच्छा बोले हमें वो व्यक्ति अच्छा लगता है। तो यदि सबको अच्छा बोलना है वो कम बोलकर ही संभव है, क्योंकि कईयों को बुरा लगता है यदि आप दूसरों को अच्छा बोलो। वो तुला लेकर चलते हैं, मुझे कितना अच्छा बोला 100 ग्राम, दूसरे को कितना बोला 120 ग्राम, ये तो गड़बड़ है, अब जाता हूँ मैं वापस 100 ग्राम कम से कम और अच्छा लेता हूँ, मुझे जो अच्छा बोला गया है वो मुझे ही बोला जाए बस। ऐसा भी होता है। ऐसे भी होते हैं जो तुला नहीं हथौड़ा लेकर चलते हैं, मुझे अच्छा बोल दिया बस बात वहीं खत्म कर दो। अब किसी दूसरे को अच्छा बोलने की जरूरत नहीं है, क्योंकि फिर मेरी अच्छाई उतनी अच्छाई नहीं लगेगी, कम लगेगी कि अच्छा और भी ऐसे गुणवान बैठे हैं, जबकि पृथ्वी पर तो मैं अकेला ही पैदा हुआ हूँ, मेरे जैसा और कोई है ही नहीं। आड्यो भी जनवान अस्मि कौन नस्ति सदृश मया, मेरे जैसा और कोई है ही कौन। ये आसुरी संपदा के जो लोग होते हैं, भगवान ने कहा है, उनका ये मूल होता है, अपने इस मोह में जीते हैं कि मैं सबसे श्रेष्ठ हूँ।
पर ये सत्यनिष्ठ की बात छोड़ो, ये तो कहीं कुछ और ही हो गया व्यक्ति, अहम निष्ठ हो गया, अपने अहंकार में, निष्ठा में स्थित है परम भाव से। तो सिद्धि उसको प्राप्त करने की जरूरत नहीं, वो सिद्ध है, क्योंकि उसका भीतर से दृढ़ विश्वास यही है कि मैं सिद्ध हूँ, मैं तो पहले से ही सब कुछ कर सकता हूँ। जो पहले से ही सब कुछ कर सकता हो उसको सिखाएँगे ही क्या। तो मूल सिद्धि की जो प्राप्ति की पहली, मैं सीढ़ी नहीं कहूँगा, पहला स्तंभ कहूँगा। जब यह स्तंभ हिलेगा सिद्धि हिलेगी। जब यह स्तंभ जो है दृढ़ है, सिद्धि दृढ़ है। फिर चाहे वो वाक सिद्धि हो, जो बोल दिया प्रकृति उसको करेगी, करेगी अपने समय पर, करेगी अवश्य। चाहे वो किसी के बात, मन की बात भांपना या दूर का दर्शन श्रवण इत्यादि, या फिर ऐसी सिद्धि कि आप दूसरे को हील कर सको, दूसरे को ठीक कर सको। शारीरिक मानसिक रोग पर कहीं ना कहीं प्रकृति ने एक व्यक्ति को मान लीजिए आज उठाना है, उसको आप थोड़ा डिले कर सको कि कल सुबह उठा लेना मान लीजिए, या दो वर्ष के बाद, या तीन वर्ष के बाद, या चार वर्ष के बाद। और एक और बड़ी अद्भुत बात है, जिस पर आप सिद्धि का प्रयोग करते हैं, यदि उस व्यक्ति में वो लक्षण हैं सत्यनिष्ठ होने के, तो उस व्यक्ति पर सिद्धि जो है देर तक काम करेगी। जंग लगे बर्तन को चमकाना या एक साफ बर्तन जो थोड़ी मिट्टी धूल मिट्टी पड़ी है उसको साफ करना, जमीन आसमान का अंतर होता है। आपने एक बिजली की तार को साफ कर भी दिया, उसमें से विद्युत का प्रवाह होना भी शुरू हो गया, परंतु बाद में उस पर जंग लग रहा है तो क्या ही कर लेंगे। तो ये एक मूल कारण होता है जब कोई सिद्ध व्यक्ति, विभूति, पुरुष या स्त्री जो भी है, किसी को जब वो ठीक करते हैं, यदि सामने वाला जो ठीक हो रहा है वो अपने जीवन जीने के ढंग को ना बदले, तो वो सिद्धि का प्रयोग करने के बावजूद भी उसको वो फल नहीं पहुँच पाता, उसको आप इतना असीम फल नहीं दे पाते, क्योंकि ये वो बाल्टी है जिसका तला नहीं है, ऊपर से भरते रहो, नीचे से तुरंत खाली हो रही है।